नमस्ते देबसमिदा किचेन में आपका स्वागत है आज हम छिलका मुंगडाल बनाएंगे ये बनाना बहुत आसान है खान्ने में टेस्टी और हेल्दी भी है तो छिलका मुंगडाल बनाने के लिए क्या-क्या इंग्रेडिन की जरूत होता है याई देख लेते मैं एक बोल स्विलका मुंग डाल लेए ग्राम में ये देढासो ग्राम होगी उसके साथ लेए हूँ एक बोड़ी साइज की टमाट बारी कटी खुए एक मिडियूम साइज की प्याज बारी कटी खुए दो हरी मिर्च लंबाय में कटी हुए एक छोटी चा माझ साबुत जीरा एक दिन चोथाई छोटी चामाच हल्दी पाउड एक चोथाई छोटी चामाच धन्या पाउड चार साबूत लंग दो बड़ी चामाच तेल नमक्सवाद अनुशार मैं आधी छोटी चामाच लिए हूँ आप आपकी टेस्ट की हिसाब से थोड़ी सी कम ही आजादा डाल चकते है हर इधन्या बारी खटी हुई आए बनाना शुरू करते हैं पहले हम छिल्का मुँघ डाल को एक बड़ा सा बॉल मैं डालके उसे आच्छे से दो बर दो लेते हैं डालको मैं आच्छे से धो के प्रेशरगु कर में डाल दे हूँ जिस बोल में हम डाल लिये थे उसी बोल में नाप के चार बोल पाने प्रेशर को कर में डाल देते हैं साथ में नमक डाल देते हैं और हल्दी को भी डाल देते हैं प्रेशर को करके कभर को बंद करके मीडियम फ्रेम में एक सिटी आने तक बिठा देते हैं एक सिटी आगे अभी हम प्रेशर को करको नीचे उतार लेते हैं और थंडी होने के लिए छोड़ देते हैं अभी हम डाल के लिए तटका की रेडी करते हैं प्यान बिठा के प्यान को गरम होने देते प्यान गरम होगे अभी हम प्यान में ओयल डाल देते और ओयल को गरम होने दल देते हैं तेल गरॉम होगी है अब हम इसमे जीरा डाल देते हु कि जीरा ब्राउन कोलर होगी अब हम इसमे हरी NICK को डाल देते और साथ में यह आज भी डाल देते है कि मीडियोम फ्लेय में पिया less को इंच अदावकने तक और हालकिस प्राउन waiting होने तो कहां फ्राई करेंगे सेबूत लौगों को अखें में डाल के अभिया में दरदरा कोट लेते हैं कि प्रियाज को थोड़े से चला लेते ताकि पेयाज़ा अलकिषी ब्राउन कलर होज़ें इस हमारी याध़ा पूंकी है यारच ब्लावण कलर भी हो गया है अब यह मात्रम टॉत्क हुल हैं तोक स्था ये अच्छा चलती खया हुठ मेर्व कबवर को निख्याल के वह तोड़ी चला लेंगे दैंगा निचे लगकर जल सकती है फिर कभर करके बिठा देते हैं, टामाटर पग गए हैं, अब हम इसमें हरी धनिया डाल देते हैं, हरी धनिया को 15 सेकेंड के लिए चलाते हैं, फिर इसमें थोड़ी सी पानी डाल देते हैं, मैं इसमें करी 25 से मिल पानी डाले हूं, पानी की मसला के साथ आच्छे से मिला लेत साथ में जीरा पावडर को बीडाल के ठटका में डाल दे हैं शपलकर कॉरल करने, अधी अधीन की प्रेशोपुकर से सारे ग्यास निकल गई है अभी हम कवर को निकल के डाल को तड़का में डाल देते हैं डाल हमारे आच्छे से पक गई है अभी हमें इसे तड़का में डाल देते हैं दाल को थड़का के साथ अच्छी तरह से मिला लेते आपको अगर थोड़ी से पतला डाल चाहिए तो आप और थोड़ी से पानेश में मिला सकते हैं में करीब 20 मिल पाने में प्रेशोप्र कर्पुद्धों के डाल में डाल दी हूँ इसे एक उबाला लाने तो गवेटने देते हैं एक उबाला के है हमारी टेस्टी और हेल्दी सिल्का मुंग डाले रोड़ी है अभी हम ग्यास को अपकर लेते हैं इसे आप रोटी के साथ आएए आपको कैसा लगा इस वीडियो के नेचे कमेट बाक्स में मुझे जरूर शेयर कीजी अगर अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए और दुसरे को भी शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूले मेरी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यमाद फिर मि कर दो कर दो कर दो